हाई as a doctor मुझे अक्सर ये सवाल पुछा जाता है कि sir operation के बाद हम कब से अपनी physical activity शुरू कर सकते हैं ना कि सर्फ actual patients बटकि YouTube पे आप लोग ने भी कई बार ऐसे comments किये हैं और ये question का answer मैं आज detail में इस वीडियो में देना चाहूंगा तो जहां तक physical activity की बात आती है operation के बाद इसका कोई fixed answer नहीं है बट कुछ कुछ चीज़े हैं जो कि आप consider कर सकते हैं कुछ suggestions हैं जो मैं आपको दे सकता हूं जिसके जो हम इस वीडियो में शेयर करें तो सबसे पहली बात जो हमको ध्यान रखनी operation के बाद अपनी physical activity शुरू करन करने वाली बात ही है कि आपको कोई भी activity को immediately शुरू नहीं करना है और कोई भी तरीके से जल्दी बाजी नहीं करनी अपनी activity शुरू करने के लिए आपको कोई भी फिजिकल activity हो सपोस्थ आपका operation आज हुआ है तो आप मान के चलिए कि आप धीरे धीरे बातरून जाना फिर से शुरू करेंगे धीरे धीरे अपने किचिन में काम करना शुरू करेंगे धीरे धीरे अपना ओफिस जाना शुरू करेंगे और यह सब को stepwise manner में करना पड़ेगा over a few weeks generally आजकल यह करने में लोग को बहुत अगलीफ होती है बिकॉस आजकल हर चीज इंस्टेंटली करने का समय है लोग चाहते है कि आज operation हो जाए कल मैं अपना ठीक हो जाओं परसों में office चला जाओं Saturday to Sunday सब इंगम निपड जाए but unfortunately अपनी body बहुत ही पुराना design है कई हजारो करोलो सालों से यही model चलता आ रहा है तो it is very difficult for your body to get adjusted to your lifestyle after especially if you have undergone a surgery so my advice would be to start your physical activity gradually and listen to your body कि कभ आपको comfortable लग रहा है तभी आप अपनी activity शुरू कीज़े the next factor that you have to keep in mind is कि आपकी कौन सा टाइब की surgery हुई है इसमें बात आती है orthopedic surgeries कि याने कि अगर आपको कोई fracture का operation हुआ है अगर आपका कोई joint का operation हुआ है तो आपको वापस अपनी physical activity बहुत ही धीरे धीरे शुरू करनी चाहिए and specially under guided supervision शूरू करनी चाहिए याने कि किसी physiotherapist की मदद लेके या किसी trainer की मदद लेके जिसको कि इन सब चीजों के बारे में जानकारी है the third question which is very commonly asked is कि हम योगा या exercise कब शुरू कर सकते हैं आप यह समझ लीजे कि योगा या exercise optional physical activity है याने कि यह कोई mandatory नहीं आपको आफिस जाने का काम नहीं है या को कोई किचिन में खड़े हो के काम करने वाली चीज नहीं जो कि आप अवाइड नहीं कर सकते हैं आप इन चीजों को अवाइड कर सकते हैं तो कोई जल्दी बाजी मत कीजिए इन चीजों को शुरू करने की एक बार आप अपनी basic activity जो है वो ठीक से कर पाएं तो ही आप सोचिए कि हम extra activities जैसे कि योगा हो गया जैसे कि प्रनायम हो गया जैसे कि जिम जाना हो गया वो शुरू करें another very common ask question is that कि जो physical examination test होते हैं यानि कि जो पुलिस वाले भरती के टेस्ट है या जो आर्मी वाले टेस्ट है उनमें हम तब से पार्टिसेपेट करें तो अगेन मैं आपको यही बताना चाहँगा कि इसका भी कोई fixed answer नहीं है however अगर आप ऐसे कोई test में जाने वाले हैं और अगर आपके पास option है प्लान करने का तो आप कम से कब एक से दो महिने पहले अपनी सर्जरी प्लान कीजिए जिससे की operation के बाद आपको sufficient समय मिल पाई अपनी physical activity बढ़ाने के लिए मैं यह मान के चल रहा हूं कि हम soft tissues की operation की बात कर रहें और ऐसे operations की बात कर रहें जिनको की प्लान किया जा सकते हैं, emergency operations नहीं फॉर एक्जामपल खर्णिया का operation हाइड्रोसील का operation पाइज का operation फिशर का operation या कोई swelling हो कोई body में उसका operation गॉल ब्लाडर का operation यह सारे operations जैसे होते हैं जिनमें की अगर कोई कॉंपलिकेशन ना आये तो लगबग एक से दो महिने में recovery पूरी तरह अच्छे से हो जाती है और आपने फिजिकल आप धिरे धिरे ग्राजोली अपनी बॉड़ी को चांगी एड़स्ट होने का तो ही आपकी रिकवरी अच्छी हो पाएगी और अपने कॉंपलिकेशन से दूर रहेंगे दुबारा हॉस्पिटल नहीं पॉचेंगे लास्ट बट नॉट दे लीस्ट ऑफेस कब से जाएं टू वीलर कब चला है फोर वीलर कब चला है तो उसके लिए कुछ चीसे ध्यान में रखनी है अगर आपको कोई ऐसा ऑपरेशन हुए है जो के पैरों का है जो की हातों का है जिसके वज़े से आप वेहिकल नहीं चला सक क्या काम बिकॉस कई दवाईयों की वज़े से हो सकते आपको नीद आने लगे अगर आप अपना नहीं तो आपने आजू-बाजू वाले उनका भी नुकसान करेंगे आप आप नीचे कमेंट कर दीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को उन सबके शार कर दीजिए जो भी ये क्वेश्चन का आंसर ढूंगे ऐसे यो अगें इन नेक्स वीडियो लिवहल्दी लिवस्मार्ट